Hello everyone, welcome to electrical engineering MCQs। आज के सेशन में हम लोग टॉप 60 इंपॉर्टेंट MCQ से डिस्कस करने वाले हैं आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन rvunl je के लिए। देखिए, एक सिंगल हमारा एक examination pattern based mock test है, आपके सारे टॉपिक्स को मिलाते हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है आपके एग्जामिनेशन के लिए गाइस। अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को नॉन टेक्निकल में दिक्कत जा रही थी, जिनको जनवरी से लेकर जून तक का जो करंट अफेयर्स है राजस्थान का स्पेसिफिक वो नहीं मिल रहा था, वो हमने ई बुक के फॉर्म में और वीडियोस के फॉर्म में ऑलरेडी अपलोड करके रखा है। और फ्रॉम जुलाई टू नवंबर 150 क्वेश्चंस का एक जो सेशन है प्लस उसका ई बुक हमने हमारे COACHIFY के एप्लीकेशन के ऊपर ऑलरेडी अपलोड करके रखा है। ये टेन रुपीज़ का ई बुक है गाइस, काफ़ी इंपॉर्टेंट हमने इसमें क्वेश्चंस को कवर अप किया है। अगर आपने दोनों भी सेशंस और दोनों भी ई बुक्स को नहीं जाके देखा होगा तो आप जाके देख सकते हैं हमारे COACHIFY के एप्लीकेशन के ऊपर। तो अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और टेबल्स के साथ में आपके सामने डिस्कस किया है। हर एक चीज़ें इंस एंड आउट सबको फैक्ट्स सारी चीज़ें अच्छी तरीके से पढ़नी होगी, ठीक है। पहला क्वेश्चन है which is not true for series resonance. Series resonance से रिलेटेड इसमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है? पावर फैक्टर तो यूनिटी रहता है, चाहे वो सीरीज रेजोनेंस हो या फिर पैरेलल रेजोनेंस हो, करेक्ट। इंपिडेंस इज मैक्सिमम, देखिए ये जो कंडीशन रहती है इंपिडेंस इज मैक्सिमम, ये हमारे पैरेलल कंडीशन के वक्त रहती है, इसलिए हमारा ये ट्रू नहीं रहेगा सीरीज रेजोनेंस के वक्त। No imaginary component exist, correct, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। और करंट will be maximum, ये भी हमारा स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। अभी देखो क्वेश्चन को अप्रोच किस तरीके से करना है, क्वेश्चन काफी सिंपल है गाइस, लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये जो हमने यहाँ पे टेबल मेंशन कर रखा है इसमें से आपको स्टेटमेंट के फॉर्म में आपको इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे कि सीरीज रेजोनेंस सर्किट में, ठीक है, सीरीज रेजोनेंस सर्किट में और हमारे पैरेलल रेजोनेंस सर्किट में क्या क्या डिफरेंसेस रहते हैं। जैसे इंपिडेंस रहता है मिनिमम रहता है और पैरेलल में मैक्सिमम रहता है, करंट मैक्सिमम रहता है सीरीज में और उसी के इन्वर्ट हमारे पास में पैरेलल में रहता है। इफेक्टिव इंपिडेंस कितना रहता है ये यहाँ पे आपको एक पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सीरीज रेजोनेंस सर्किट हमारे वोल्टेज को मैग्नीफाई करता है एज वेल एज पैरेलल हमारे करंट को मैग्नीफाई करता है, करेक्ट। और सीरीज को हम लोग as acceptor circuit, whereas हम लोग पैरेलल रेजोनेंस सर्किट को हम लोग एज ए रिजेक्टर सर्किट करके ट्रीट करते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है, अच्छे तरीके से एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। The next question is question number है 2, identify the bridge circuit shown in the circuit, ठीक है। यहाँ पे जो ब्रिज बताया गया है ये कौन सी सर्किट का है, ठीक है। इसी तरीके से व्हीटस्टोन ब्रिज भी आता है गाइस, ठीक है, अगर यहाँ पे रेजिस्टेंसेस आते हैं तो, ठीक है, और इसका इक्वेशन भी आता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारे पास ब्रिज बताया गया है ये हमारा डी सॉटिस ब्रिज, ठीक है। और ये डी सॉटिस ब्रिज जो है किसके लिए यूज़ है, ये हमारे परफेक्ट कैपेसिटर को मेजरमेंट के लिए इसके का, काम में आता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको जो डिफरेंट ब्रिजेस होता है उसका क्या उसका क्या यूज़ होता है, ठीक है, जैसे शेयरिंग ब्रिज होता है, ठीक है, ये भी हम लोग कैपेसिटेंस मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं, बट ये हम लोग रिलेटिव परमिटिविटी के लिए हम लोग इसको पर्टिकुलरली मेजर करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस। और ये जो यहाँ पे ब्रिज हमारे पास में बताया गया ये हमारा ब्रिज है डी सॉटिस ब्रिज, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए इस तरीके से आपको कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे कैपेसिटेंसेस गिवन है। अब जल्दबाज भी हम लोग यहाँ पे रेजिस्टेंस को कंसिडर करते हुए वेन ब्रिज को हम लोग मार्क करके आ सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is question number है three, the maximum amount of reverse voltage which can be applied on a diode before breakdown is called, ठीक है। एक maximum amount of reverse voltage है जो हम लोग अप्लाई कर सकते हैं एक डायोड के ऊपर before it's reach, before it's breakdown, उसके ब्रेकडाउन होने से पहले जो मैक्सिमम रिवर्स वोल्टेज हम लोग दे सकते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा रिवर्स वोल्टेज, ठीक है। उसको हम लोग कह सकते हैं, उसको हम लोग कहते हैं peak inverse voltage, P I V कहते हैं गाइस हम लोग इसको, काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। और पी आई वी वेरी करता है हमारे रेक्टिफायर टू रेक्टिफायर, जैसे कि हाफ वेव रेक्टिफायर में हमारे पास में जो पी आई वी रहता है वो रहता है हमारा वी एम, ठीक है। और सेंटर टाइप में रहता है हमारा ट्वाइस वी एम, और जो हमारा ब्रिज टाइप रहता है जिसमें हम लोग चार डायोड का इस्तेमाल करते हैं उसमें भी रहता है वी एम। और ये जो सेंटर टाइप में हम लोग जो दो डायोड यूज़ करते हैं इसी में सिर्फ हमारा ट्वाइस ऑफ वी एम रहता है। ये कंडीशन काफ़ी एक बार एग्जामिनेशन में पूछी गई, ये पर्टिकुलरली ध्यान में रखना होगा, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है four, the flicker effect on a fluorescent lamp is more pronounced at. जो फ्लिकरिंग इफेक्ट होता है हमारे फ्लोरोसेंट लैंप के ऊपर वो कौन से फ्रीक्वेंसीज पे ज़्यादा होता है, ये हमें क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। दैट मीन्स ये जो रहता है बेसिकली लोअर फ्रीक्वेंसीज पे हमारा फ्लिकर इफेक्ट काफ़ी कभार देखने को मिलता है। जितनी हमारी लोअर फ्रीक्वेंसी रहेगी उतना वो जो फ्लिकरिंग रहता है हमारे फ्लोरोसेंट लैंप का वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा दिखाई देगा, ठीक है। हालांकि अगर हंड्रेड हर्ट्ज है या फिर वन ट्वेंटी हर्ट्ज है तो उसके ऊपर काफ़ी कम ये देखने को मिलता है, ठीक है। बट लोअर फ्रिक्वेंसीज पे ये हमें काफ़ी कभार देखने को मिलता है। देखते भी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है five, a relay in a power system is a या फिर एन। रिले जो रहता है हमारे पावर सिस्टम का क्या है, यहाँ पे हमारे पास में सारे स्टेटमेंट हमें पढ़ने होंगे, आप एक बार उसको पॉज करके पढ़ लीजिएगा। फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट है, फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ। ऑटोमेटिक डिवाइस रिले सिस्टम क्या है, एक ऑटोमेटिक डिवाइस है जो सेंस करता है एबनॉर्मल कंडीशन को इलेक्ट्रिक Electrical सर्किट में और क्लोज करता है उसके कॉन्टैक्ट के। यही बेसिकली रिले करता है। रिले का काम क्या है, एबनॉर्मल कंडीशंस जो भी होती है, जैसे फॉल्ट आ गया, कहीं पे शॉर्ट सर्किट हो गया, वो हमारे एबनॉर्मल कंडीशंस में आती है, उसी को वो सेंस करता है, ऑटोमेटिक सेंस करता है और उसके कॉन्टैक्ट्स को क्लोज करता है, ठीक है। और सर्किट ब्रेकर उसको ट्रिप करता है, ठीक है। रिले रिले सिर्फ सेंस करने का काम करता है, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is question number six, an important question है। Insulation provided on the cables are mainly consist of PVC and XLPE, where XLPE stands for. Generally जो हम लोग इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं केबल के ऊपर, ठीक है, वो पॉलीविनिल क्लोराइड का रहता है या फिर XLPE का रहता है। तो XLPE का फुल फॉर्म क्या है, वो है हमारा क्रॉस लिंक पॉलीथिलीन, ठीक है। क्रॉस लिंक पॉलीथिलीन हमारा आ, उसका जो फुल फॉर्म है, ठीक है। तो जो इंसुलेशन मटेरियल्स है और उसका जो मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर है, काफ़ी रेयरली पूछा पूछा जाता है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस कि आपको इसके जो मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर टेम्परेचर है वो ध्यान में रख सके, ठीक है। जैसे पीवीसी टाइप ए हो गया, B, PVC type C, XLP का जो मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में एक आध क्वेश्चन इस तरीके से काफ़ी बार बन जाता है अगर रेयरली अगर आपको पूछा गया तो, ठीक है। हालांकि अगर आपको केबल का सेशन आपने देखा होगा तो उसमें हमने केबल से रिलेटेड सारी चीज़ें डिस्कस कर ली है। अगर आपने नहीं देखा होगा तो प्लीज़ जाके एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, पंद्रह मिनट का सेशन है, क्योंकि उसके अंदर हमने जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंसुलेशन रहते हैं, केबल्स रहते हैं, मटेरियल से लेके सारी चीज़ें उसमें अच्छी तरीके से डिस्कस की, जो भी एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, करेक्ट। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है seven. In digital electronics when A is ORed with one, A हम लोग और करते हैं वन के साथ में, हमारे पास में रिजल्ट क्या आता है, रिजल्ट आता है हमारे पास वन। ये मैंने आपको बुलियन लॉजिक के जो चार्ट है, हमने जो इंस्टाग्राम पे पेज अपलोड करके रखा था, इसमें मैंने सारी चीज़ें बुलियन लॉजिक से रिलेटेड एक अपलोड करके रखी, जिसे आपको मैंने मेनली बताया था और लॉज और एंड लॉज। देखिए काफ़ी दिखने में सिंपल लगता है, लेकिन इस दोनों लॉज को ही मिलाते हुए आप आपके जो बुलियन लॉजिक्स के आपको सर्किट, आपको जो इक्वेशंस पूछ जाएंगे उसको आप सॉल्व करने के लिए काफ़ी हम लोग फायदेमंद रहते हैं। उसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज आपको पता होना चाहिए, कम्यूटेटिव लॉज होने पता होने चाहिए, एसोसिएटिव लॉज और डी मॉर्गन का फर्स्ट थ्योरम और सेकंड थ्योरम। अब देखिए सिर्फ यहाँ पे स्टेटमेंट पढ़ने से नहीं चलेगा, इस स्टेटमेंट को किस तरीके से पढ़ना है, ठीक है। That means product of sum या फिर sum of product is equals to what, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। एक बार एक बार एक बार आपको अच्छी तरीके से इसको देख के जाना होगा, इसलिए सारी चीज़ें मैं आपको आज के सेशन में बता दे रहा हूँ सो that आप इसको एक बार गो थ्रू कर सको, ठीक है। पॉज करके इसको एक बार देख देख लीजिएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है eight. In dash flip flop J and K are made complementary by connecting these through an inverter. J और जे और के को हम लोग कॉम्प्लीमेंट्री बना सकते हैं अगर हम लोग एक D flip flop, D flip flop के अंदर अगर हम लोग जे और के को कॉम्प्लीमेंट्री करें तब जाके हम लोग उसको as a D flip flop use कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हमें टी फ्लिप फ्लॉप यूज़ करना है गाइस, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, सीधे सीधे हम लोग जो हमारा इनपुट है वो हम लोग शॉर्ट कर देंगे, ठीक है, तब जाके वो टी फ्लिप फ्लॉप हो जाएगा, ठीक है। That means in a D flip flop J and K are made complementary by connecting this through an inverter. Inverter लगाते दैट मीन्स हमने एक नॉट गेट लगा दिया यहाँ पे, ठीक है, ये हमारा नॉट गेट हो गया। दैट मीन्स जो हमारा इनपुट है जे और के का, ये हमने इन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है nine, maximum distortion in the output of power amplifier occurs in. कौन से ऐसे पावर एम्पलीफायर में हमारे पास सबसे ज़्यादा डिस्टॉर्शन देखने को मिलता है, वो है हमारे क्लास सी एम्पलीफायर गाइस, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये चार्ट के फॉर्म में आपको जो डेटा प्रोवाइड कर रहा था इसमें से काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए मेनली जो सबसे कम डिस्टॉर्शन रहता है या फिर हम लोग कह सकते हैं एब्सेंट रहता है तो हमारे क्लास ए में, जिसका ऑपरेटिंग साइकिल है 360 डिग्री, और इस केस में क्या होता है कि एफिशिएंसी हमारी 25 टू 50% ही रहती है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर एक चीज़ से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मैं आपको फ्रेम करके बता सकता हूँ, जैसे कि क्लास ए में जो हमारा पोजीशन ऑफ क्यू पॉइंट रहता है वो हमारा सेंटर पर रहता है, क्लास बी में हमारे एक्स एक्सिस पर रहता है जिसका ऑपरेटिंग साइकिल है 180 डिग्री। एफिशिएंसी आपको पूछी जा सकती है नंबर एक नंबर के फॉर्म में, ठीक है। क्लास सी का जो लेस देन 180 डिग्री साइकिल का हमारा ऑपरेशन रहता है और position of Q below X axis रहती है और उसकी जो एफिशिएंसी है वो हमारी हाई रहती है, और डिस्टॉर्शन सबसे ज़्यादा हमारा क्लास सी पावर एम्पलीफायर में रहता है। उसी तरीके से क्लास ए बी में उसकी operating cycle more than 180 and less than 360 रहता है और अबव एक्स एक्सिस इसका पोजीशन ऑफ क्यू रहता है। उसी तरीके से इसकी एफिशिएंसी कौन से रेंज में वेरी करते हैं ये आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। और डिस्टॉर्शन है हमारा less than class B amplifier रहता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है। एक टेबल के अंदर जो बाकी सारे रिलेटेड हमारे पास जो इंस एंड आउट्स है इस क्वेश्चन के वो हमने डिस्कस कर लिए। एक बार अच्छी तरीके से पॉज करके देख लीजिएगा, आपके कल के एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। ये एक क्वेश्चन काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है कि हमारे पास जो टाइप ऑफ इम्प्योरिटी रहते हैं, कौन सी एक्सेप्टेड टाइप ऑफ इम्प्योरिटी और कौन सी रिजेक्टेड टाइप ऑफ इम्प्योरिटीज है, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा इनमें से बोरॉन, गैलियम, इंडियम और एंटीमनी में से जो एंटीमनी है वो हमारा एक टाइप ऑफ एक्सेप्टर इम्प्योरिटी नहीं है। हालाँकि बोरॉन, गैलियम और इंडियम, ठीक है, बोरॉन, गैलियम और इंडियम हमारा एक टाइप ऑफ एक्सेप्टर इम्प्योरिटीज है, बट, uh, पेंटावैलेंट इम्प्योरिटीज में, ठीक है, दोनों टाइप ऑफ इम्प्योरिटीज में जो है वो हमारा एंटीमनी आता है, ठीक है। तो आप अच्छी तरीके से ध्यान लीजिएगा, जो हमारा N type of semiconductor form होता है वो हम लोग पेंटावैलेंट, देखिए गाइस काफ़ी बेसिक से है लेकिन एग्जामिनेशन में हम लोग यही पे गलती करके आ जाते हैं कि दोनों टाइप में जो हमारा पेंटावैलेंट इम्प्योरिटीज़ है हम लोग उसको ऐड करते हैं, तब जाके हम लोग एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर को फॉर्म करते हैं। उसमें आते हैं हमारे पास में आर्सेनिक, एंटीमनी और bismuth, phosphorus as well. Acceptor type में हम लोग उसको ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज ऐड करते हैं। देखिए ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज हम लोग तीन इम्प्योरिटीज ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज ऐड करते हैं तो हमारे पास में एक, एक होल क्रिएट हो जाता है जो हम लोग उसमें एक्सेप्ट करते हैं, शेयर किया गया इलेक्ट्रॉन। पेंटावेलेंट में हमारे पास में पाँच रहते हैं तो हमारे पास में एक कौन सा रहता है, क्योंकि एक एक्सेस में रहता है हमारे पास, करेक्ट। तो ध्यान में रखिएगा इसमें हम लोग बोरॉन, बोरॉन, गैलियम, इंडियम और एल्यूमिनियम यूज़ करते हैं एज अ इम्प्योरिटी, ठीक है। इम्प्योरिटी क्या कर, इम्प्योरिटी मतलब क्या होता है, देखिए दो तरीके के आपको पता ही होगा सेमीकंडक्टर में हमारे पास में टाइप्स रहते हैं। एक तो हो गया इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और ये हो गया एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के अंदर हम लोग क्या करते हैं, डोपिंग करते हैं, करेक्ट। डोपिंग दैट मीन्स क्या, डोपिंग करना मतलब क्या होता है कि हम लोग इम्प्योरिटीज़ को ऐड करना होता है। और इम्प्योरिटीज़ कौन सी होगी, देखिए बोरॉन, गैलियम, इंडियम और एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम हम लोग ऐड करते तो होगी हमारी ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी, जिससे हम लोग एक्सेप्टेड टाइप या फिर पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर का स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हैं। ये काफ़ी बेसिक सा और इंपॉर्टेंट चार्ट है, ध्यान में रखिएगा। इस तरीके से क्वेश्चन एक डेफिनेटली एग्जामिनेशन में बनता है। In a common emitter configuration of a transistor, the current gain can be expressed as. Common emitter configuration में ट्रांजिस्टर के करंट गेन को हम लोग किस तरीके से एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है, वो होता है हमारा बीटा डीसी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जाएगा। Beta DC is equals to collector current to the base current. Beta DC is equals to collector current to the base current, correct. अगर हमारे पास में कॉमन कलेक्टर पूछा गया तो हम लोग गामा पे निकालते हैं ratio of emitter current to ratio of base current, correct. और अगर हमारे पास में करंट गेन अगर कॉमन बेस का पूछा गया तो आता है हमारा alpha DC which is equals to I C upon I E, करेक्ट। तो ये आपको तीनों भी कंडीशन ध्यान में रखनी होगी। हमारे पास में करंट गेन की काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में पूछा है। तो इससे रिलेटेड आपको जो एक मैंने टेबल प्रोवाइड किया था डिफरेंट डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन का, जिससे कॉमन बेस इमीटर कलेक्टर का voltage gain, power gain, current gain कितना रहता है, उसकी वैल्यूज, उसका फ्रीक्वेंसी रेंज आपको अच्छी तरीके से पढ़ के जाना होगा। इस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर है 12, fluorescent material zinc silicate use to used in a fluorescent tube gives what. तो जो अगर हम लोग जिंक सिलिकेट यूज़ करते हैं फ्लोरोसेंट ट्यूब में तो वो हमें ग्रीन कलर का इफेक्ट देता है, ठीक है। ध्यान में रखिए कि यहाँ पे जो डिफरेंट फॉस्फोरस मटेरियल है और उसका कलर इफेक्ट कौन सा है, ये एग्जामिनेशन में मेनली पूछा जाता है। अगर अपने डिटेल में अगर एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे गए तो, तो आपको जिंक सिलिकेट से कौन सा कलर इफेक्ट मिलता है, कैल्शियम टंगस्टेट से, मैग्नीशियम टंगस्टेट से, cadmium silicate, zinc beryllium silicate, cadmium borate से कौन से कौन से कलर इफेक्ट मिलते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक बार अच्छे तरीके से पढ़ के चले जाइएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 13, the ampere hour efficiency of lead acid battery is usually between. A H efficiency जो होती है गाइस, ठीक है, वो रेशियो किसका होता है, between ampere hour to the input ampere hour of the cell, ठीक है। उसका जो एम्पियर आवर एफिशिएंसी रहता है स्पेसिफिकली लीड एसिड बैटरी का, वो रहता है हमारा 90 से लेकर 95% के बीच में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। अब ये तो हो गया आपको एम्पियर आवर एफिशिएंसी पूछी गई, बट एग्जामिनेशन में ऐसा ही क्वेश्चन अगर नहीं आया कि अगर आपको पूछा गया कि वैट आवर एफिशिएंसी कितना है लीड एसिड बैटरीज का, लीड एसिड सेल का, तो वो कितना रहता है, वो रहता है हमारा 70 से लेकर 80% का। दोनों भी कंडीशन ध्यान में रखनी है। अगर आपको वैट आवर एफिशिएंसी पूछा गया तो 70 टू 80% रहेगा और एम्पियर आवर एफिशिएंसी पूछा गया तो 90 टू 95% इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Option A will be correct answer. देखते भी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 14, the property of metal by which it can be drawn into wires is called as. अगर हमारी एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसको हम लोग एक मेटल को वायर्स के अंदर ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं डक्टिलिटी गाइस, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है। डक्टिलिटी मतलब क्या होता है, जब हमारा सॉलिड को हम लोग स्ट्रेच करते हैं, ठीक है, उसके टेंसाइल स्ट्रेंथ के अंदर अगर वो मटेरियल डक्टाइल निकला, ठीक है, तो उसको हम लोग वायर्स के अंदर स्ट्रेच कर सकते हैं, ठीक है। मैलेबल मतलब क्या होता है, एक सिमिलर प्रॉपर्टी है, ठीक है, मतलब ये प्रॉपर्टी के अंदर एक डिफॉर्म कर सकते हैं हमारे इस मेटल को या फिर मटेरियल को, ठीक है। और मैलेबल है that means वो हम लोग फ्लैट कर सकते हैं, हैमर करके उसको या फिर रोल कर सकते हैं। तो सारी कंडीशंस आपको ध्यान में रखनी है, हर एक चीज़ें आपको अच्छी तरीके से पढ़ के जानी होगी, सो that अगर आपको ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको अच्छे तरीके से क्लियर आउट होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then the next question is question number 15. Maximum safe temperature for class H type of insulation material is what? Class H type of insulation का maximum safe temperature कितना रहता है? वो रहता है 180 degree centigrade. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस। सबसे लीस्ट हमारा वाई का रहता है, सबसे हाई हमारा सी का रहता है, ठीक है। बट इनके जो टेम्परेचर रेंजेस है एक बार अच्छे तरीके से पढ़ के चले जाइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, करेक्ट।
मैं आपको इसमें काफ़ी कम टाइम में प्रोवाइड करा रहा हूँ कि क्योंकि आप इसको पॉज करके भी देख सकते हो और पढ़ सकते हो इसकी, ठीक है। क्योंकि हम लोग इसको अगर एक हर एक each to each and every point अगर हम लोग रीड करते बैठेंगे तो हमारे सेशन की लेंथ बढ़ जाती है। इसलिए मैं आपको ऑप्टिमम टाइप टाइम में, क्योंकि आपका रिविजन करना बाकी होगा, इसको ध्यान में रखते हुए ही हम लोग ये टेबल आपको आपकी ओर सौंप रहा हूँ कि आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ के जाइएगा करके, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 16। Hysteresis motor is a dash power factor motor. Hysteresis motor हमारी लो पावर फैक्टर मोटर है गाइस, ध्यान में रखिएगा। ये मोटर के कंडीशंस में एक क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है जिसके अंदर हिस्टेरिसिस मोटर हो गया, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर हो गया, कैपेसिटर रन मोटर हो गया और यूनिवर्सल मोटर। अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि हिस्टेरिसिस मोटर का लो पावर फैक्टर रहता है, लो स्टार्टिंग टॉर्क रहता है। कैपेसिटर स्टार्ट मोटर का हाई स्टार्टिंग टॉर्क रहता है, वैसे लो पावर फैक्टर रहता है। कैपेसिटर रन मोटर जो होगी उसके अंदर low starting torque high power factor रहता है। ये आपको अच्छी तरीके से पढ़ना होगा गाइस, क्योंकि हिस्टेरिसिस मोटर और capacitor start motor, capacitor start motor और रन मोटर में हमें काफ़ी एक बार कन्फ्यूजन देखने को मिलता है। लेकिन अभी यहाँ पे सारी चीज़ें गिवन है इसलिए हमें ईजी लग रहा है, लेकिन एग्जामिनेशन में हमारे पास में high starting torque low power factor ऐसे स्टेटमेंट के द्वारा एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी। It is a, hysteresis motor is a low power factor motor, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The next question is question number 17. The time taken by a fuse to interrupt the circuit in the event of fault is what? जितना टाइम लेता है हमारा फ्यूज इंटरप्ट करने के लिए सर्किट को जब भी फॉल्ट होता है उसको हम लोग कहते हैं गाइस कट ऑफ फैक्टर, उसको हम लोग कहते हैं कट ऑफ फैक्टर, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब देखिए current rating, fusing current, cut off factor and fusing factor, ये प्लीज़ आप अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने आपके लिए स्पेसिफिकली यहाँ पे मेंशन करके रखा है। इसका रेशियो क्या रहता है, जैसे करंट रेटिंग क्या है, ठीक है, फ्यूजिंग करंट क्या है, कट ऑफ फैक्टर क्या है, फ्यूजिंग फैक्टर क्या है, ठीक है, ये आपको पढ़ के जाइएगा। जैसे कि ratio of minimum fusing current and the current rating of the fuse, ये ऐसा रेशियो रहता है। ये आपको स्टेटमेंट के द्वारा ही पूछा जा सकता है, ऐसा सिंपल सा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा कि आपको डायरेक्टली इस तरीके से स्टेटमेंट पूछा जाएगा इसमें से कौन सा सही है गलत है, आपको ऐसा क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जा सकता है। तो इन सब बातों का ध्यान रखिए आप, ये ऐसे तरीके से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते भी हमारा next question, question number 11, question number 18, illumination is measured in. Illumination को हम लोग किसमें मेजर करते हैं, इसको हम लोग, इसको हम लोग lumens पर, lumens पर मीटर स्क्वायर में मेजर करते हैं गाइस, ठीक है। अब ये टेबल मैंने आपको अच्छी अच्छे तरीके से काफ़ी बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ और इसमें से क्वेश्चन डेफिनेटली एक बार एक ना एक पूछा जाता है, ठीक है। और हमेशा जितने भी एग्जामिनेशन में अभी हमने रेफर किया है इसमें से एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे कि ल्यूमिनस फ्लक्स का यूनिट क्या है, ल्यूमन है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का क्या है, कैंडेला, क्योंकि यही यूनिट आपको सेम एज अ ऑप्शन में देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे ल्यूमिनस फ्लक्स का है क्या, इंटेंसिटी का है क्या, ल्यूमिनेंस का है क्या, इसी में हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं।
और ये जो कन्फ्यूजन का टाइम रहता है गाइस, मैं बता दूँ, जब से आपने पेपर जैसे क्वेश्चन को देखा, क्वेश्चन देखने से लेते हुए आप आंसर को टिक करते हुए अगर आप क्लियर हो तो आप जल्दी से जल्दी उसको आंसर 10 से 15 सेकंड में मार्क करते हो। लेकिन अगर आप कंफ्यूज हो तो इधर आप क्या करोगे, दो ऑप्शन में फंसे रहोगे, ठीक है, या फिर आप उसको मार्क फॉर रिव्यू करके फिर से आप उसके ऊपर टाइम देने रिटर्न आओगे, ठीक है। बट ये जो टाइम जाता है आपका, ठीक है गाइस, ठीक है, ये एक से दो मिनट का रहता है और इसी के अंदर काफ़ी सिग्निफिकेंट हमारा टाइम लॉस होता है। और यही हमारे एक सिलेक्शन की क्वालिटी होती है कि किस तरीके से हमें ऑप्टिमाइज तरीके से टाइम हमें लगाना है, ठीक है, क्योंकि अगर हमारे पास में न्यूमेरिकल बेस्ड आती है तो उसके लिए भी हमारे पास टाइम बचना होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे भी जो टाइम जाता है, ठीक है, वो आप बचा सकते हो और काफ़ी क्विकली इसको आंसर कर सकते हो। इसलिए मैं आपको बता दूँ, हर एक छोटी सी छोटी चीज़ आपको सिलेक्शन की और आपको पेपर के टाइम आपका किस तरीके से अप्रोच रह सकता है, यही इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यूनिटी जो उसकी क्वांटिटीज़ है और उसके यूनिट्स है, ये आपको अच्छी तरीके से पढ़ के जाना होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी है, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 19, electrolytic type of instrument and works on the principle of. देखिए अब ये जो डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट रहते हैं मेजरिंग में, कौन से कौन से प्रिंसिपल के ऊपर वर्क करते हैं, ये काफ़ी बार पूछा जाता है। इलेक्ट्रोलाइटिक टाइप जो रहता है हमारा केमिकल इफेक्ट के ऊपर वर्क करता है। अब इसके रिलेटेड रिलेटेड जो मैग्नेटिक इफेक्ट होता है, इलेक्ट्रोडायनेमिक इफेक्ट हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हो गया, thermal, chemical and electrostatic effect, ये कौन से कौन से इंस्ट्रूमेंट इसके इस इफेक्ट के ऊपर वर्क करते हैं, यहाँ पे मैंने मेंशन करके रखा है। प्लीज़ इसको स्किप मत कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्किप करते थे तो काफ़ी आपका लॉस हो जाएगा इसमें, ठीक है, क्योंकि एक क्वेश्चन डेफिनेटली ऐसे ही पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, ठीक है। ये अच्छी तरीके से टेबल पढ़ के चाहिएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है twenty, H T cable high tension cable has a voltage level between. High tension cable का वोल्टेज लेवल कौन सा रहता है, बिटवीन वन से लेकर इलेवन के के बीच में रहता है। आप ध्यान में रखिएगा, लो टेंशन केबल का वोल्टेज लेवल रहता है जीरो से लेकर वन के वी, that means zero से लेकर थाउजेंड वोल्ट्स तक, ठीक है, और वन से लेके इलेवन के वी तक, दैट मीन थाउजेंड वोल्ट से इलेवन थाउजेंड वोल्ट्स तक हमारा हाई टेंशन केबल का रहता है। Super tension, extra high tension and extra super tension cable. अब देखिए क्वेश्चन आपको सिर्फ एक नहीं पूछा जा सकता है, जो आपका, आपका आई बी पी एस का पैटर्न है आजकल, उसमें क्या पूछा जाता है आपको कि लो टेंशन केबल का आपको वोल्टेज लेवल दिया जाएगा, हाई टेंशन का भी, सुपर टेंशन का भी और एक्स्ट्रा सुपर टेंशन के क्या टेंशन केबल का भी। लेकिन इसमें क्या करेंगे वो कि एक ऑप्शन जो आपका गलत कर देंगे और आपको बताएंगे कि इसमें से कौन सा इनवैलिड है, नॉट है, ठीक है, फिर इनकरेक्ट है, ठीक है। इसीलिए मैं आपको बताता हूँ कि जो मैं आपको टेबल प्रोवाइड कर रहा था ये आपको अच्छी तरीके से थोरली पढ़ के जाना होगा। ऐसा नहीं कि आपने क्वेश्चन मैंने मेंशन कर दिया, हम लोग क्वेश्चन को कभी भी डील नहीं करते, ये बात ध्यान में रखिएगा। मैं क्वेश्चन के फॉर्म में आपको जो उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट है ये समझाने की कोशिश करता हूँ और उसी में से क्वेश्चंस बनते गए, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए जो आपको टेबल और कंटेंट प्रोवाइड कर रहा था उसको आप फोकस करिएगा, आपका एग्जाम आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर है 21। ये हमारे सिर्फ 60 क्वेश्चंस नहीं है गाइज, इस 60 क्वेश्चंस को अगर आप, आ, परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन लगा के आप 100 प्लस क्वेश्चंस को भी फॉर्म कर सकते हो, ठीक है। बट ये हमने काफ़ी प्रिसाइजली आपको प्रोवाइड करके रखा है, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, capacitor consist of two similar plates each of measuring 10 centimetre 10 centimetre mounted parallel and opposite to each other. The value of capacitance when the distance between them is 1 centimeter and the dielectric used will in the air will be dash, ठीक है। देखिए इसमें स्टेटमेंट में ही हमारे सारी चीज़ें बताई गई, लेकिन हमारे पास क्या पूछा गया कि कैपेसिटेंस इसका कितना रहेगा, ठीक है। That means value of capacitance when the distance between them is 1 centimetre and dielectric used in the air will be dash, ठीक है। तो वो हो जाएगा, उसके लिए हम लोग जो फॉर्मूला लगाते हैं वो होता है C is equal to epsilon zero A by D, ठीक है। देखिए ए क्या होता है, यह होता है एरिया, ठीक है। डी क्या होता है हमारा डिस्टेंस, ठीक है। काफ़ी बार हम लोग डायमीटर से भी कंफ्यूज हो जाते हैं इससे, इसलिए सारी चीज़ें बताता हूँ। और एप्सिलॉन जीरो जीरो का क्या हमारे परमिटिविटी हो गया, परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम, ठीक है, परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम, ये ध्यान में रखिएगा। हमारे पास सारे वैल्यूज गिवन है। देखिए 10 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर का हमारे पास में इसका जो प्लेट्स का एरिया गिवन है, तो हम लोग इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 10 इंटू 10 हमारे पास में 100 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। इसको हम लोग मीटर में करते हैं तो 0.01 मीटर स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक तो आपको समझ में आ जाएगा। डिस्टेंस क्या है, वो है हमारा 0.01 मीटर, करेक्ट। और हमारा जो कैपेसिटेंस आ जाएगा वो कितना रहेगा, 0.01 into eight point eight five into ten raised power minus twelve. Permittivity को हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया, ये एरिया हमने पहले लिख लिया, ठीक है, 0.01 ये एरिया हो गया, डिवाइडेड बाय डिस्टेंस। डिस्टेंस कितना है हमारे पास में, 0.01, करेक्ट। तो हमारे पास में जो 0.01 तो ऑटोमेटिकली कैंसिल आउट हो जाएगा, eight point eight five into ten raised power minus twelve. अब माइनस ट्वेल्व को हम लोग पीको से मेंशन करते हैं, ठीक है, इसलिए इसका जो वैल्यू आ जाएगा ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा इस, ठीक है। ये आपको यहाँ पे देखने को थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है, लेकिन आप एक बार इस तरीके से सिंप्लीफिकेशन कर लेते हो तो काफ़ी आसानी हो जाती है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इन सिंप्लीफिकेशन में भी टाइम चला जाता है, 1 से 2 मिनट वो इसी में स्पेंड कर देते हैं। और इसी को सॉल्व करने के लिए मैंने एक सेशन अपलोड किया था, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने हालांकि देख चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा होगा, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, अगर आपने इसको किस तरीके से सिंप्लीफाई करते हुए सेशन नहीं देखा होगा तो प्लीज़ उसमें जाके आपका 20 मिनट जो है उसमें इन्वेस्ट कीजिएगा और उसको समझ लीजिएगा किस तरीके से आपको सिंप्लीफाई करना है आसानी से, सो that आप इसमें जो आपका टाइम लगता है वो आप बचा सको, ठीक है। हालांकि सारी चीज़ें आपको आती है, लेकिन मैथमेटिकल कैलकुलेशन में ही आपका काफ़ी कबार टाइम चला जाता है, ठीक है। इसको भी बचाने के लिए मैंने आपको एक सेशन मेंशन करके रखा है, ठीक है। हालांकि मैं आपका स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। ये वो जो सेशन है जो हमने बनाया था कुछ दिनों पहले, कुछ महीनों पहले हम लोग जिस तरीके से हमारे उसमें सिंप्लीफिकेशन ट्रिक्स जो है विदाउट कैलकुलेटर हम लोग किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ये हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। अगर इसका लिंक चाहिए होगा तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करके रखा है, या फिर आप मुझे पर्सनली भी कमेंट बॉक्स में मांग सकते हो, मैं आपको जल्दी से जल्दी प्रोवाइड कर दूंगा। चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है गाइस, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन ट्रिक्स करके अगर हम लोग डालते हैं, हमारा नाम डाल के भी चैनल का, तो भी आपका इसका जो थंबनेल इसका वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 22। अब देखिए इसमें काफ़ी खबर कंडीशंस पूछे जाते हैं कि हमारे पास पूछा गया कि चार्ज डेंसिटी जो है लाइन चार्ज की वो हम लोग किस में एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो चार्ज डेंसिटी अगर लाइन चार्ज की पूछी गई तो हम लोग तो हम लोग उसको कूलम पर मीटर में मेजर करते हैं, ठीक है, coulomb per metre, not a centimetre, ठीक है, कूलम पर मीटर में हम लोग इस पर एक्सप्रेस कर सकते हैं। पॉइंट चार्ज के अगर पूछा गया, ठीक है, पॉइंट चार्ज का अगर आपको पूछा गया तो हम लोग उसको कूलम में मेजर करते हैं, लाइन चार्ज का कूलम पर मीटर में मेजर करते हैं। सरफेस चार्ज अगर आपको पूछा गया, ठीक है, उस केस में हम लोग क्या करते हैं, कूलम पर, ठीक है, क्यू या फिर हम लोग सी भी आप लिख सकते हैं, कूलम पर हम लोग मीटर स्क्वायर में मेजर करते हैं सरफेस के लिए, पॉइंट के लिए सी, लाइन के लिए centimetre, cubic, sorry coulomb per metre. और अगर हमारे पास में वॉल्यूम चार्ज अगर आपको पूछा था, ये भी कंडीशन पूछा जाती है वॉल्यूम वाला, ठीक है, वो भी ध्यान में रख लीजिएगा, वो आता है हमारा कूलम पर मीटर क्यूब, ठीक है, कूलम पर मीटर क्यूब, सारे इंपॉर्टेंट है। वॉल्यूम के लिए मीटर क्यूब, ठीक है, सरफेस के लिए कूलम पर मीटर स्क्वायर, पॉइंट के लिए कूलम और लाइन चार्ज के लिए कूलम पर मीटर। सारी कंडीशंस मैंने बता दिए, तीनों भी में से अगर आपको एक पूछा जाता है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है twenty three, which of the following circuit diagram shows the circuit of a boost converter. Boost converter का इसमें से कौन सा सर्किट है हमारा, वो है हमारा ऑप्शन बी, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा बूस्ट कन्वर्टर का सर्किट, ठीक है। बूस्ट कन्वर्टर का जो हमारा आउटपुट वोल्टेज रहता है वो हमारा वी नॉट रहता है, V in upon one minus del duty cycle, ये हो गया हमारा इसका आउटपुट इक्वेशन। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। यहाँ पे जो सर्किट मैंने हाईलाइट करके रखा है ये है हमारा बूस्ट कन्वर्टर का, ठीक है गाइस, ध्यान में रखिएगा। और ये जो फर्स्ट सर्किट है ये हमारा बक कन्वर्टर का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो सी ऑप्शन में सर्किट है ये बक बूस्ट कन्वर्टर हो गया, और यहाँ पे जो हमारे पास ऑप्शन डी में है ये हो गया हमारा कक कन्वर्टर का, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। Next question is question number 24. If the stability error for step input and speed of a response be the criteria for a design, what con what controller would you recommend? यहाँ पे कंट्रोल चाहिए था, व्हाट कंट्रोलर चाहिए था यहाँ पे, ठीक है। कौन सा कंट्रोलर हम लोग रिकमेंड करेंगे अगर हमारे पास में स्टेबिलिटी एरर स्टेप इनपुट है, stability, stability error for step input और हमारा स्पीड ऑफ रिस्पॉन्स हमारा क्राइटेरिया सिलेक्शन का, डिजाइन का, तो हम लोग उस केस में पीआईडी कंट्रोलर इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम प्रोपोर्शनल कंट्रोलर यूज़ करते हैं तो हम लोग ट्रांजिएंट बिहेवियर के लिए यूज़ करते हैं, इंटीग्रल के लिए तो हम लोग डिक्रीज करते हैं स्टेडी स्टेट एरर को, डेरिवेटिव कंट्रोलर यूज़ करते हैं स्टेबिलिटी इंप्रूव करने के लिए। इसी तरीके से आपको ध्यान में रखना होगा। अगर हम लोग पीआईडी कंट्रोलर यूज़ करते हैं तो हम लोग स्टेबिलिटी एरर स्टेप इनपुट के लिए और स्टेप इनपुट के लिए और स्पीड ऑफ रिस्पॉन्स हमारा मेन क्राइटेरिया होना चाहिए in order to design this PID controller, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The next question is question number 25, important question है। For a 33 kV line having a span of 120 meter between towers, the approximate sag will be, sag कितना होगा हमें क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। This is the nothing but a sag, ठीक है, पर्टिकुलरली। तो 33 केवी की लाइन है और स्पैन कितना है 120 मीटर्स का, तो इस केस में हमारे पास में 1.6 मीटर जो है हमारा सैग होना चाहिए, ठीक है। इतना लाइक इन ये जो टेबल मैंने मेंशन करके रखा है 33 केवी के लिए हालांकि आपको सारे लाइन वोल्टेजेस के लिए मैंने मेंशन करके रखा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चार्ट है, ठीक है। थर्टी थ्री के वी के लिए हमारे पास में टाइप ऑफ सपोर्ट हम लोग कौन सा यूज़ करते हैं, हाइट कितना होना चाहिए पोल्स का, ठीक है, सपोर्ट का, और सपोर्ट दैट मीन्स इस पोल्स का या फिर जो भी हम लोग सपोर्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। अप्रोक्सीमेट सैग कितना होना चाहिए, वन पॉइंट फोर से लेकर वन पॉइंट एट, तो हमारे पास वन पॉइंट सिक्स इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। और अप्रोक्सीमेट स्पैन कितना होना चाहिए, इसकी लेंथ, ठीक है, ये भी यहाँ पे मेंशन करके रखेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चार्ट है, अच्छी तरीके से एक बार पॉज करके पढ़ के जाइएगा। हम लोग गो थ्रू करते हैं आपके हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। तो the next question is question number है twenty six, which of the following circuit diagram shows the circuit of voltage follower. इसमें से कौन सा सर्किट है हमारा वोल्टेज फॉलोअर के लिए हम लोग इसको देखते हैं, ठीक है, वो हमारा वोल्टेज फॉलोअर सर्किट है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये हमारा एक वोल्टेज फॉलोअर सर्किट है, ठीक है। बाकी ऑप्शंस भी मैंने मेंशन करके रखे, inverting operation amplifier, non inverting op amp और इंटीग्रेटर का सर्किट किस तरीके से देखने को मिलता है, ये यहाँ पे मैंने मेंशन करके रखे। फिर, फिर से आपको एक बार बताना चाहूँगा, पॉज करके अच्छी तरीके से इसको देख लीजिएगा, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा next question, question number twenty seven, gas turbine works on which of the following cycle. Gas turbine जो है हमारे कौन से साइकिल के ऊपर वर्क करता है, वो ब्रेटन साइकिल के ऊपर वर्क करता है गाइस, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। गैस टर्बाइन का जो, अ, मेन वर्किंग प्रिंसिपल है वो ब्रेटन साइकिल के ऊपर। रैंकिन साइकिल के ऊपर हमारे पावर प्लांट्स और स्टीम टर्बाइन इंजन यूज करते हैं। दो क्वेश्चन काफ़ी कवर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर है twenty eight, the active material of a nickel ion batteries. देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बैटरी से रिलेटेड काफ़ी कवर एग्जामिनेशन में पूछा जाते हैं। तो एक्टिव मटेरियल जो रहता है हमारा निकेल आयन बैटरी के अंदर, वो रहता है हमारा निकेल हाइड्रोक्साइड, ठीक है। और जो, अ, आयन, आयन को हम लोग एज एनोड यूज़ करते हैं और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग एज ए इलेक्ट्रोलाइट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखना होगा, ठीक है। आयन को हम लोग एज अ, एनोड यूज़ करते हैं, ठीक है, और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग एज ए इलेक्ट्रोलाइट यूज़ करते हैं। ये तीनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है, निकेल आयन बैटरी के लिए। अ, अगर आप चाहते हो तो हालांकि हम लोग नेक्स्ट, अ, काफ़ी कुछ ही दिनों में हम लोग एक बैटरी का सेशन लेने और उसमें हम लोग ये सारी चीज़ें डिस्कस कर लेंगे। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा next question, question number twenty nine, Pelton wheel turbine is a type of dash flow turbine. Pelton wheel turbine जो है एक टाइप ऑफ हमारा टेंजेंशियल टाइप फ्लो टर्बाइन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आपको ये ऐसा काफ़ी रेयरली पूछा जाता है कि हमारा पेल्टन व्हील का स्पेसिफिक स्पीड क्या है, हाइट क्या होता है, लेकिन ये भी चीज़ें आपको ध्यान में रख के चलना होगा कि पेल्टन व्हील का जो, आ, स्पेसिफिक स्पीड लो रहता है, हेड हाई हेड के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। फ्रांसिस के लिए हमारा, आ, मीडियम हेड रहता है और मीडियम स्पेसिफिक स्पीड रहती है उसकी, ठीक है। प्रोपेलर और कैप्लान टर्बाइन के लिए उसका स्पीड ज़्यादा रहता है, हाई हेड उसका लो रहता है। और ये उसमें कौन सा फ्लो होता है ये इंपॉर्टेंट है। ये एक्स्ट्रा टेबल जो हमने ऐड करके रखा है ये आप अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा, थोड़ा सा अपना समय दीजिएगा दो से तीन मिनट, बट पॉज करके एक बार कॉन्सेंट्रेशन से इसको पढ़ के जाना होगा, ठीक है। तो पेल्टन व्हील टर्बाइन जो है हमारा वो एक हमारा टेंजेंशियल फ्लो टर्बाइन के अंदर इंक्लूड होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस तरीके से कोई क्वेश्चन आप मत पढ़ के जाइएगा, सिर्फ आपको एक आंसर आएगा। आप कौन से नॉट टाइप के क्वेश्चन को आप खुद कॉम्बिनेशन बना के आप अच्छी तरीके से पढ़ सकते हो, ठीक है। देखते हैं हमारा next question, question number thirty, the relative speed of stator magnetic field with respect to rotor is what, ठीक है। स्टेटर मैग्नेटिक फील्ड का रोटर के साथ में क्या रिलेटिव स्पीड रहता है, वो रहता है एस टाइम्स ऑफ Synchronous speed. Okay, option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये मैंने आपको लिए टेबल स्पेसिफिकली बनाया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी रेयरली आपको ये टेबल देखने को मिलेगा कहीं पे, ठीक है। इसको किस तरीके से पढ़ना है देखिए मैं बता देता हूँ। रिलेटिव स्पीड ऑफ, अगर हमें स्टेटर का रिलेटिव स्पीड हमें पूछा गया रोटर के साथ में तो वो क्या हो जाएगा, minus N S times of one multiplied by one minus S. अगर आपको पूछा गया रिलेटिव स्पीड, आप पढ़ना कैसे, relative speed of stator with respect to what, with respect to stator पूछा गया तो जीरो रहेगा, ठीक है। अगर आपको पूछा गया relative speed of stator magnetic field with respect to rotor तो S times of N S हो गया। सिंपल है, मैट्रिक्स के टाइम पे, मैट्रिक्स के फॉर्मेट में बनाया और काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस चार्ट है, ठीक है। अच्छी तरीके से पढ़ के जाना होगा, इसमें से डेफिनेटली गेट के लेवल तक के एग्जामिनेशन में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, इसलिए आपको मैंने मेंशन करके रखा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे rotor magnetic field with respect to rotor पूछा गया तो S times of N S हो जाएगा, ठीक है। आप इसको एक बार अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, काफ़ी सिंपल है। एक बार अगर आपने गो थ्रू कर लिया तो आपको इसमें काफ़ी कम, काफ़ी कम टाइम पे इसमें दिक्कत आ सकती है, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 31। The volume of conductor material required in the three wire DC system is dash times that that required for a two wire DC system के लिए, ठीक है। थ्री वायर डीसी सिस्टम के लिए हमारे पास वॉल्यूम ऑफ कंडक्टर कितना ज़्यादा रहता है as compare to the two wire DC system, तो वो रहता है हमारा 1.25। ये टेबल में मैंने मेंशन करके रखा है, ठीक है। डीसी टू वायर सिस्टम में, डीसी थ्री वायर सिस्टम में, AC single phase two wire, three phase four wire and three phase four wire के लिए जो वॉल्यूम ऑफ कंडक्टर रिक्वायर्ड है ये यहाँ पे हमने मेंशन करके रखा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है, ये सिमिलरली क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको। Volume of conductor material required के फॉर्म में काफ़ी कबार आता है। Option A will be correct answer in this case. So देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 32। The ideal operation amplifier has a dash output resistance. Ideal operation amplifier का कितना आउटपुट रेजिस्टेंस रहता है, तो वो रहता है हमारा जीरो, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। It has a zero output resistance. आपको सिर्फ जीरो आउटपुट रेजिस्टेंस और हमारा जो जीरो ऑफसेट है ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। बाकी सारे इसकी जो कंडीशंस रहती है, जो पैरामीटर्स रहते हैं वो हमारा इन्फिनाइट रहता है आइडियल ऑपरेशन एम्पलीफायर का। ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है। ये टेबल इसलिए हमने रिपीटेटिव आपके सामने मेंशन किया क्योंकि इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं गाइस, ठीक है। आपको इसका इन्फिनाइट, इसका वोल्टेज गेन कितना रहता है, बैंडविड्थ कितना रहता है, इसके फॉर्म में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the insulating material used for a capacitor is. Capacitor के लिए हम लोग इंसुलेटिंग मटेरियल कौन से कौन से यूज करते हैं, तो वो होता है हमारे पास में mica, mineral oil and ceramic, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, इस ध्यान में रखिएगा। Mica, mineral oil and ceramics are, um, insulating material use for the capacitors. The next question is question number 34. If a plant has a low utilization factor then the plant is, अगर हमारे प्लांट का यूटिलाइजेशन फैक्टर लो है, ठीक है, तो उसको हम लोग as a stand by purpose के लिए ही यूज करते हैं गाइस, ठीक है। यूटिलाइजेशन फैक्टर का रेशियो क्या होता है, maximum demand to the rated capacity, To the rated capacity. आप एक बार क्या कीजिएगा कि जो पावर जनरेशन पावर जनरेशन के पावर जनरेशन इकोनॉमिक्स के जो फैक्टर्स हैं, जैसे डिमांड फैक्टर हो गया, यूटिलाइजेशन फैक्टर हो गया, प्लांट कैपेसिटी फैक्टर, एक बार प्लीज़ पढ़ के चाहिएगा। हर चीज़ें मैं जो आपको बता रहा हूँ नोट करके रखिए, जो आपको पढ़नी है, करके रिवाइज करनी है एक बार, ठीक है। तो अगर हमारा प्लांट का लो यूटिलाइजेशन फैक्टर है तो हम लोग उसको as a stand by purpose के लिए ही यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The next question is question number thirty five, current through the two ohms resistance in the network shown below is what. इस दो ओम्स के रेजिस्टेंस में से करंट कितना फ्लो होगा ये हमें पूछा गया है, ठीक है। ये हमारा बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज करके ये हम लोग उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें से इसमें जो, जो करंट फ्लो होगा वो हमारा जीरो एम्पियर का करंट फ्लो होगा, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से सर्किट हमारा, इसको हम रीड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। ये वन वन, ये हो गया हमारा फिर से वन और ये वन, और यहाँ पे हमारे पास में टू ओम्स का रेजिस्टेंस है तो इसमें से कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि हमारे सारे रेजिस्टेंस बैलेंस्ड है। यहाँ पे आप देख सकते हो one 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 and one, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो the next question is question number thirty six, find the total inductance of the series coil shown below, ठीक है। इस कॉइल में हमारा टोटल इंडक्टेंस कितना है ये पूछा गया है, ठीक है। देखिए इसका हम लोग टोटल इंडक्टेंस निकालते हैं तो हम लोग क्या हो जाएगा, मेनली क्या है जो कॉइल वन और थ्री है ये सीरीज अपोजिशन में है, ठीक है। वन, ये देखिए कॉइल वन और थ्री जो है इसकी डॉट मार्क आप देख सकते हो इस तरीके से, ठीक है। ये सीरीज अपोजिशन में, that means ये फर्स्ट और थर्ड का देखा तो आपने डॉट मार्किंग कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये सीरीज अपोजिशन में होगी। यहाँ पे सेकंड सेकंड वाला भी है, ठीक है, और ये फर्स्ट और सेकंड ये सीरीज एडिशन में है, ठीक है। और हमारा जो वन और थ्री ये हमारे सीरीज अपोजिशन में, सिमिलरली दो और तीन, ठीक है, सेकंड और थर्ड यहाँ पे इसकी पोलैरिटी मार्किंग देख सकते हो, ठीक है, ये भी हमारी सीरीज अपोजिशन में। तो हम लोग सारे इंडक्टेंस को हम लोग ऐड कर लेते हैं with their mutual inductance mutual inductances as well. तो एल क्या हो जाएगा हमारा, L one plus L two plus L three plus twice of M one two plus twice of M two three plus twice of M one three. अब देखिए कि यहाँ पे प्लस नहीं है, यहाँ पे माइनस आएगा, मैंने हालांकि आपको समझने के लिए मेंशन करके रखा है, ठीक है। देखिए इस केस में क्या आ जाएगा हमारा एल वन एल टू का एल थ्री का वैल्यू हम लोग यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देते, फाइव प्लस एल टू का कितना है टेन प्लस एल थ्री का कितना है हमारे पास में fifteen plus twice of M one two कितना है, twice of M one two वो हमारा minus three, M one two कितना हो जाएगा हमारा, हो जाएगा हमारा टू। देखिए एम वन टू जो है हमारा टू हेनरी, ठीक है, plus twice of M two three, M two three जो है वो हमारा थ्री हेनरी, ठीक है, इसलिए हम लोग उसको माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, plus twice of M one three. अब देखिए एम वन थ्री भी वन हेनरी है, लेकिन ये माइनस वन में हम लोग कंसिडर करेंगे क्योंकि सीरीज अपोजिशन में है, ठीक है। इसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो आपको जो एल इक्विवेलेंट मिलता है वो ट्वेंटी सिक्स हेनरी मिलता है। इस इक्वेशन को सॉल्व करेगा, सिंपल है।
ठीक है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है thirty seven, identify the function of logic circuit given below. इसमें जो फंक्शन गिवन है हमारे पास में वो क्या रहेगा हमें पूछा गया है। अगर देखिए हमारे पास में ए हम लोग यहाँ पे इनपुट देते तो ए बार यहाँ पे आ जाएगा, बी अगर हम लोग यहाँ इनपुट देते, ठीक है, तो यहाँ पे बी आ जाएगा हमारा और बी बार यहाँ पे आ जाएगा और ए हमारे यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और ये और गेट है तो क्या हो जाएगा हमारा, और ये एंड गेट था तो हमारा ए बी बार एंडेड हो गया ORed with A bar B. ये एक्सप्रेशन किसका है, सिंपल है, एक्स और गेट का, ठीक है। ये हमारा आउटपुट इक्वेशन आ जाएगा इस लॉजिक सर्किट का। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। एक्स और गेट का ट्रूथ टेबल भी पता होना चाहिए, zero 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 one one zero one one के कंडीशन के लिए हमारे पास में आउटपुट क्या मिलता है, वन वन मिलता है। वन वन और जीरो जीरो के कंडीशन के लिए हमें आउटपुट जीरो मिलता है, ठीक है। उस सिमिलरली एक्स नॉर कंडीशन में भी इसका रिवर्स हो जाता है, यहाँ पे वन आ जाता है, यहाँ पे जीरो जीरो एंड वन, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है thirty eight. In context of a three phase transformer what is the angle difference between the phase voltage in a primary and secondary side if the primary is side is connected in a star and the secondary side is connected in a delta. हमें क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि थ्री फेज ट्रांसफार्मर के कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास एंगल डिफरेंस कितना रहेगा between phase voltage in a primary and secondary side. अगर हमारा प्राइमरी हम लोग, अ, डेल्टा स्टार में कनेक्ट करते हैं और सेकेंडरी हम लोग डेल्टा में कनेक्ट करते हैं तो उस केस में हमारे पास में डेल्टा साइड लीड करेगा by plus minus thirty degree. Important है। ट्रांसफार्मर के कनेक्शन के अकॉर्डिंग तो उसमें फेजर डिस्प्लेसमेंट एंगल कितना रहता है, इस टेबल के माध्यम से मैंने बता दिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पॉज करके एक बार फिर से कहना चाहूँगा, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अभी हम लोग इसलिए आपको पढ़ने के लिए लगा रहा हूँ क्योंकि हम लोग हमारे पास काफ़ी कम टाइम है अवेलेबल, ठीक है। फिर भी आप इसको जो टेबल्स है इसको गो थ्रू कर सकते हो। हमारे जो रेगुलर सेशन रहते हैं उसमें हम लोग काफ़ी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करते हैं। Operating frequency in I G B Ts insulated gate bipolar transistors के लिए जो ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी रहता है वो रहता है अराउंड फिफ्टी किलो हर्ट्ज गाइस, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना होगा। मॉसफेट के लिए हमारा ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी रहता है हमारे पास में हंड्रेड किलो हर्ट्ज का, ठीक है। और जो हमारा बीजेटी के रहता है हमारा टेन किलो हर्ट्ज के लिए, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। Next question is question number है forty, in a phase shift oscillator the operating frequency is determined by. Phase shift oscillator के अंदर जो हमारे ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी रहती है वो किससे डिटरमाइन करते हैं, by RC combination. Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, correct. Next question is question number forty one, electrostatic precipitators are used in. Electrostatic precipitators जो हम लोग किसमें यूज करते हैं, हम लोग थर्मल पावर स्टेशन में यूज करते हैं टू रिड्यूस पॉल्यूशन के लिए। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर जो डस्ट और फ्लू गैसेस के थ्रू हमारे पास में एटमॉस्फेयर में जाते हैं, उसके हम लोग डस्ट का कलेक्शन काम, डस्ट का कलेक्शन का जो काम रहता है वो हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स का काम रहता है, ठीक है, ध्यान में रखना होगा। ओके, एयर पोल्यूशन को हम लोग कम करने की कोशिश करते हैं इससे। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is Power factor of an induction motor operating at a no load is around. Induction motor का हमारा पावर फैक्टर कितना रहता है जब वो नो लोड पे ऑपरेट होती है तो हमारा रहता है पॉइंट टू लैग, ठीक है, लीड नहीं पॉइंट टू लैग। सबसे कम पावर फैक्टर रहता है जब हम लोग उसको नो लोड पे ऑपरेट करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने पॉइंट नाइन लैग करके हमें मार्क कर दिया क्योंकि नो लोड है, तो आपको ध्यान रखिएगा पॉइंट टू लैग हमारा नो लोड पे काफ़ी कम पावर फैक्टर हमें देखने को मिलता है। अगर हम लोग हमारे इंडक्शन मोटर को रेटेड लोड पे चलाएंगे तो उसका पावर फैक्टर इंप्रूव हो जाता है, ठीक है। देखते हुए हमारा next question, question number 23, which among the following is not in contact type of temperature sensors. Non contact type of temperature sensor इसमें से कौन सा है, वो है हमारा पायरोमीटर, ठीक है। पायरोमीटर हम लोग विदाउट, अ, उसके कॉन्टैक्ट में आए भी हम लोग उसको टेम्परेचर मेजर कर सकते हैं, ठीक है। नॉन कॉन्टैक्ट टाइप रहता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट को एक पर्टिकुलर डिस्टेंस से हम लोग उस इंस्ट्रूमेंट से मेजर कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको पायरोमीटर एक बार गूगल करके सर्च कर सकते हैं, आपको आप इसका इमेज देखने को मिल जाएगा, ठीक है। Then next question is question number 844. Graphite is used in a nuclear power plant to serve as a graphite हम लोग न्यूक्लियर पावर प्लांट में एज अ मॉडरेटर करके, मॉडरेटर करके यूज करते हैं, ठीक है। फ्यूल के अंदर हम लोग क्या, फ्यूल हमारे पास कौन सा रहता है, यूरेनियम का रहता है। मॉडरेटर के अंदर हमारे पास में ग्राफाइट का इस्तेमाल किया जाता है। कंट्रोलर के अंदर हमारे जो कंट्रोलिंग रॉड्स रहते हैं वो हम लोग कैडमियम के यूज़ करते हैं, ठीक है। कैडमियम के और बोरॉन के हम लोग उसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। ये ध्यान में रखना होगा। कंट्रोलिंग रॉड मॉडरेटर के अंदर हम लोग ग्राफाइट का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is question number F forty five. In a thermo power plant the feed water coming to economizer is heated using. Economizer के अंदर जो पानी, अ, फीड वाटर, अ, रिसीव होता है वो हम लोग किसके द्वारा, अ, हीट करते हैं, वो हम लोग फ्लू गैसेस के द्वारा हीट अप करते हैं, ठीक है। ये जो फ्लू, फ्लू गैसेस रहते हैं, ठीक है, तो इकोनोमाइजर के थ्रू, अ, जो वो पास होता है तब हम लोग उसका, इसका जो हीट कंटेंट रहता है उसको हम लोग यूटिलाइज करते हैं टू रीहीट, ठीक है, to reheat the water, okay. तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The next question is question number 46. What is the mean value of half wave rectified sine waveform? Mean value क्या होता है half wave rectified sine wave का, वो होता है 0.318 का इस, ठीक है, 0.318 इसका करेक्ट आंसर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मीन वैल्यू जो है, ठीक है, वो है हमारा 0.31। इसी तरीके से आपको डिफरेंट वेव्स के लिए मीन वैल्यू, वेवफॉर्म फैक्टर क्या, आरएमएस वैल्यू क्या और क्रेस्ट फैक्टर क्या है, ये अच्छी तरीके से पढ़ के जाना होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है साइन वेव का, हाफ वेव रेक्टिफाइड का, full wave, uh, rectified sine wave का, ट्रायंगुलर का भी और स्क्वायर वेव का वन ही रहता है, ये कॉमन है, ठीक है। देखते हैं हमारा next question, question number 47. Which of the following parameter shows an open circuit conductance of a transmission line? इसमें से कौन सा पैरामीटर ओपन सर्किट कंडक्टेंस बताता है, वो है हमारा I S by V R. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। I S by V R is a open circuit conductance which is unit is mho, और शॉर्ट सर्किट रेजिस्टेंस का यूनिट रहता है हमारा ओम्स के अंदर, ठीक है। वोल्टेज रेशियो और करंट रेशियो का ये हमारे यूनिटलेस रहते हैं एबीसीडी पैरामीटर्स के अंदर, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। Then the next question is question number forty eight for active region operation of NPN transistor active region को ऑपरेट एक्टिव रीजन में ऑपरेट करने के लिए एनपीएन ट्रांजिस्टर में हमारा इमीटर जो रहता है वो नेगेटिव रहता है विथ रिस्पेक्ट टू बेस ठीक है? ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछ सकते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। Emitter is negative with respect to the base और एक चीज़ आप कीजिएगा गाइस कि जितने भी हमारे पास में सेमीकंडक्टर डायोड्स है ट्रायोड्स है, ठीक है? हमारे पास मॉसफेट्स है और सारी चीज़ें जो है, ठीक है? इस केस में आप क्या कीजिएगा, उसके जो टर्मिनल्स है एक बार प्लीज़ पढ़ के जाइएगा, क्योंकि इसमें से टर्मिनल्स आपको कौन सा कौन सा इस्तेमाल होता है, हालांकि हमने क्वेश्चन कवर किया है, ये आपको पूछा जाता है, ठीक है। The next question is question number है question number 49, Shockley's equation is given by, Shockley's equation हमारे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आ जाएगा। I D is equals to I D S S into one minus V G S upon V P square. V G S क्या होता है हमारा गेट टू सोर्स वोल्टेज होता है, और वी पी क्या होता है, ये हमारा पिंच ऑफ वोल्टेज जिसको हम लोग कहते हैं। And I D S S is what, it is a drain to source saturation current. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then the next question is question number 50, important question है, ध्यान से देखिएगा। In a 8 pole 50 hertz uh, three phase simple, uh, slip ring induction motor has a effective rotor resistance of 0.08 ohm per phase. Starting speed है हमारे पास में 650 RPM का। कितना हमारा रेजिस्टेंस ओम पर फेज में इंसर्ट करेंगे हमारे रोटर फेज में to obtain the maximum torque at the starting. हमें मैग्नेटाइजिंग करंट को और स्टेटर लीकेज को, इंपिडेंस को इग्नोर करना है इस केस में, ठीक है। तो आर का कितना है रोटर का 0.08 ओम पर फेज है, करेक्ट। स्पीड कितना है हमारे पास 650 आरपीएम का, ओके। एनएस कितना है हमारे पास में 120 into F divided by P, value निकाल लेंगे हम लोग। 120 into 50 divided by number of poles कितना है 8, तो आ जाएगा हमारा 750 आरपीएम, करेक्ट। तो हमारा स्लिप कितना आ जाएगा इस केस में, अगर हम लोग स्लिप निकालते तो देखिए रोटर स्पीड और इफेक्टिव सिंक्रोनस स्पीड कितना है हमारे पास 750, और रोटर स्पीड है हमारा 650, तो 100 का डिफरेंस है कितने के ऊपर। स्लिप का फॉर्मूला भी हम लोग डायरेक्ट निकाल लेते हैं 750, तो ये जो वैल्यू आता है 0.133 आता है, करेक्ट। ये आ गया हमारा स्लिप, ठीक है। I will change the colour so that I have confuse now, okay. तो जो रोटर रोटर रेजिस्टेंस रिक्वायर्ड है हमारे पास में रोटर रेजिस्टेंस को एक्सटेंड करने के लिए, that means resistance required to extend the rotor phase, it should be what, slip is equals to R two upon R two plus small R, ठीक है। स्लिप का हमारे पास में वैल्यू आ जाएगा 0.133 is equals to 0.08 divided by R two का कितना है 0.08 प्लस आर। देखिए आर का ही वैल्यू हमें पूछा गया है। हमें क्या पूछा गया था कि how much resistance in ohm per phase must be inserted in rotor circuit to obtain the maximum torque at the starting, ठीक है। ये कंडीशन के अंदर हम लोग इसमें आर का जो वैल्यू अगर हम लोग निकाल लेते हैं तो आता है हमारा 0.52। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस इक्वेशन को सॉल्व करके देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आएगा हमारा 51। In a JFET has a three terminal namely junction field effect transistor के अंदर तीन टर्मिनल्स रहते हैं। मैंने आपको ये सेम क्वेश्चन बताया था थोड़ी देर पहले, तो वो कौन से कौन से रहते हैं, वो रहते हैं हमारे गेट, ड्रेन और सोर्स, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। एन चैनल जेफेट का सिंबल किस तरीके से रहता है, सिंबल के फॉर्म में भी आपको पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन।
ठीक है, ये हो गया हमारा एन चैनल, यहाँ पे हो गया हमारा गेट, ये हो गया हमारा ड्रेन और ये हो गया हमारा सोर्स। और पी चैनल है तो हमारे एरो कुछ इस तरीके से रहता है, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस तरीके से MOSFET, N channel, P channel और बाकी सारे जो पावर सेमीकंडक्टर डिवाइसेस है उसके लिए you should read all of them, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 52। The torque developed by a three phase 400 volt induction motor is 100 newton meters. If the applied voltage is reduced to 200 volt, the torque develop torque will be what? ठीक है, टॉर्क जो रहता है इंडक्शन मोटर का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है स्क्वायर ऑफ वोल्टेज से। इस इक्वेशन को ही हम लोग फॉलो करते हैं तो हमारा नेक्स्ट टॉर्क टी टू हम मान लेते हैं और इनिशियल टॉर्क टी वन, तो इसका रेशियो क्या बचेगा, V two upon V one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो 200, आ, हमारे पास इनिशियल वोल्टेज था और, आ, फाइनल वोल्टेज था और 400 वोल्ट हमारा इनिशियल वोल्टेज, ठीक है। इसका हम लोग स्क्वायर कर लेते हैं तो इसका फैक्टर कितना आ जाएगा, वन बाय फोर, करेक्ट। तो that means अगर हमारा टी टू निकाल लेते तो टी वन का हमारा टॉर्क कितना था, 100 न्यूटन मीटर्स, तो हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे one by four multiplied by hundred which is twenty five newton metre का, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगर हमारा वोल्टेज जो है अप्लाइड वोल्टेज रिड्यूस किया जाता है 200 वोल्ट्स पे तो डेवलप टॉर्क जो है हमारा रिड्यूस हो जाएगा बाय 1/4। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The question number is 53। For a Z P F leading loads, zero power factor leading loads के लिए जो इफेक्ट रहता है हमारा आर्मेचर रिएक्शन का अल्टरनेटर के अंदर, देखिए अल्टरनेटर के अंदर सिंक्रोनस मशीन के अंदर देर आर टू कंडीशंस, दोनों भी कंडीशंस मैंने आपको टेबल के फॉर्म में मेंशन करके आपको मैं बता देता हूँ। Zero power factor leading loads के लिए जो इफेक्ट रहता है हमारा आर्मेचर रिएक्शन का वो मैग्नेटाइजिंग रहता है, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। There have been five different different conditions of, uh, different power factors like unity power factor, Z P F lag, Z P F lead, Z P F lead which is zero power factor lead. अब इस केस में सिंक्रोनस मशीन के लिए और अल्टरनेटर के लिए थोड़ा सा चीज़ें कॉम्प्लिकेट हो जाती है, इसलिए मैंने आपको टेबल मेंशन कर करके अच्छी तरीके से पढ़ के लीजिएगा। हमें क्या पूछा गया था, zero power factor leading load, zero power factor leading load of alternator, तो हमारा प्योरली मैग्नेटाइजिंग रहता है, ठीक है, आर्मेचर रिएक्शन। उसी तरीके से सिंक्रोनस मशीन के लिए प्योरली डीमैग्नेटाइजिंग रहता है। ये ध्यान में रखिएगा कि सिंक्रोनस मशीन पूछा गया है कि अल्टरनेटर, आप कंफ्यूज होकर इन दोनों भी ऑप्शन में से, हालांकि ऑप्शन वैसे गिवन रहते हैं तो यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, इस तरीके से आपको गलती नहीं करना है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस टेबल को आपको थोड़ा सा टाइम लेके इसको पॉज करके अच्छी तरीके से पढ़ना होगा, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 54। In a three-phase power measurement of for a balanced load using a two wattmeter method, the reactive power is given by, ठीक है, रिएक्टिव पावर को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, थ्री फेज पावर मेजर करना है हमें बैलेंस लोड को using two watt meter method, उसकी कंडीशन भी बताऊंगा। तो रिएक्टिव पावर को हम लोग मेजर करते हैं root three times of W one minus W two, ठीक है। स्टेटमेंट में हमारे पास ऑप्शन डी में गिवन है root three times the difference between readings of two watt meter, ये हो गया हमारा इसका करेक्ट आंसर, ओके। और अगर आपको टोटल पावर पूछा गया तो हमारा W one plus W two होता है टोटल एक्टिव पावर, ठीक है, पावर फैक्टर। और इस केस में मेन जो कंडीशन पूछी जाती है कि हमारे पास में पावर फैक्टर एंगल दिया गया रहता है या फिर पावर फैक्टर दिया रहता है, तो उस केस में हमारे पास कंडीशन क्या रहेगी, डब्ल्यू वन वाट मीटर वन और वाट मीटर टू दोनों भी सेम मेजर करेंगे। अगर हमारा एक वाट मीटर का ट्वाइस मेजरमेंट आ रहा है as compare to W one, तो हमारा पावर फैक्टर एंगल रहता है थर्टी डिग्री का और पावर फैक्टर रहता है हमारा पॉइंट एट सिक्स। ये टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें से डेफिनेटली एक क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बनता है और ये हमारी लास्ट कंडीशन भी एक बार अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा। The next question is question number is fifty five, the cable used for a high voltage application is. High voltage application के लिए हम लोग केबल कौन सा यूज़ करते हैं, तो वह है हमारा gas filled cable. Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए जो मेन तीन कंडीशन है मैं आपको बता देता हूँ। बेल्टेड केबल का एक कंडीशन रहता है, ठीक है, बेल्टेड केबल हम लोग अप टू इलेवन के लिए के लिए यूज़ करते हैं। स्क्रीन केबल जो है, ठीक है, वो हम लोग ट्वेंटी टू से लेके सिक्सटी सिक्स के वी के लिए यूज़ करते हैं। और प्रेशर केबल जो है, ठीक है, वो हम लोग सिक्सटी सिक्स के वी प्लस के लिए यूज़ करते हैं। तो जो हम लोग गैस फील्ड केबल है हम लोग हाई वोल्टेज एप्लीकेशन के लिए यूज़ करते हैं। और बाकी तीनों भी कंडीशंस आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ये प्रेशर केबल्स के अंदर ही आता है, ठीक है, प्रेशर केबल्स के अंदर ही हमारा गैस फील्ड केबल भी आता है और ऑयल फील्ड केबल आता है, ठीक है, दो कंडीशन ध्यान में रखिएगा। तो the next question is question number fifty six, the demand factor in a power plant is. मैंने आपको बताया था कि आपको ये सारे फैक्टर्स अच्छी तरीके से एक बार गो थ्रू करके जाने होंगे। डिमांड फैक्टर का रेशियो क्या रहता है, maximum demand upon connected load, ठीक है, और ये यूजुअली लेस देन वन रहता है। हालांकि डाइवर्सिटी फैक्टर हमारा ग्रेटर देन वन रहता है, ठीक है, एक ही फैक्टर ऐसा है बट डिमांड, डिमांड फैक्टर हमारा लेस देन वन रहता है, ठीक है, इसका रेशियो भी इंपॉर्टेंट है। और ये हमारा प्लांट कैपेसिटी जो रहती है, ठीक है, उसको पता करने के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको अच्छी तरीके से पढ़ के जाना होगा। तो the next question is question number fifty seven, which damping is the most efficient. इसमें से कौन सा डैम्पिंग जो सबसे मोस्ट इफिशिएंट है, वो हमारा एडी करंट डैम्पिंग है, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। जो हम लोग पीएमएमसी और इंडक्शन टाइप में एडी करंट और डैम्पिंग इस्तेमाल करते हैं, मूविंग आयरन और डायनामोमीटर टाइप में हम लोग एयर फ्रिक्शन इस्तेमाल करते हैं, और इलेक्ट्रोस्टैटिक मिशन में हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक मीटर के अंदर फ्लैट फ्रिक्शन डैम्पिंग का इस्तेमाल करते हैं। सारी चीज़ें आपको गो थ्रू करनी होगी, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हालांकि मैं आपको टेबल भी प्रोवाइड करा देता हूँ, इस टेबल को आप अच्छे तरीके से रेफर कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो next question is question number fifty eight, which of the following is not a desirable property of a good heating element. एक हीटिंग एलिमेंट का इसमें से कौन सी डिजायरेबल प्रॉपर्टी नहीं है बोला गया, तो वह है हमारा high temperature coefficient of resistance. ये तो सबसे डिजायरेबल प्रॉपर्टी नहीं है, it should we should avoid. That means अगर हमारा रेजिस्टेंस है उसका टेम्परेचर के साथ उसका रेजिस्टेंस चेंज होना नहीं चाहिए, ठीक है, इसलिए आपको ध्यान में रखना होगा high temperature coefficient of resistance is not a desirable property of a good heating element. Okay, then the next question is question number fifty nine, polystyrene is an example of. Polystyrene एक हमारा एक इंसुलेटर है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। सेमीकंडक्टर के अंदर हमारे क्या क्या आते हैं, ठीक है, हमारे पास में, अ, सेमीकंडक्टर के अंदर हमारे पास जर्मेनियम, सिलिकॉन, ये सारी चीज़ें आती है। इंसुलेटर के अंदर हमारे पास में rubber, paper, glass, wood, polystyrene हो गया। और कंडक्टर के अंदर हमारे पास में all the metals like gold, silver, copper, these and aluminium, these are all metals. Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। Moving, moving on to the last question of our session, question number है सिक्सटी, ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। A transformer on a no load has a, No load has a core loss of 50 watt, draws a current of 2 ampere and has a induced EMF of 230 volt. Determine the no load power factor and the core loss element. इसका आपको करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करना है। ये आपके लिए होमवर्क है। इसका करेक्ट आंसर हालांकि मेंशन करके रखा है, लेकिन इसको एज अ होमवर्क करके सॉल्व करना है, आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये थे गाइज हमारे एक 60 question as per the examination paper pattern. हमने ट्राई किया कि हर एक टॉपिक से आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करा सके। आपको आज का सेशन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से मेंशन करेगा। आपको जो मैंने सेशन प्रोवाइड किया था हमारे जुलाई टू नवंबर जो राजस्थान करंट अफेयर्स का, यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो। हमारे चैनल COACHIFY और Electrical Engineering MCQs को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। दोनों भी एप्लीकेशन की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। TELEGRAM Channel को ज्वाइन करेगा सो दैट हम लोग वहाँ पे आपके साथ इंटरेक्टिव डिस्कशन कर, कर सकते हैं। ठीक है, आपका पेपर होने के बाद हमें आपका पेपर का रिव्यू जरूर देना है कि कौन से कौन से क्वेश्चन पूछे गए, चाहे वो टेक्निकल हो या फिर नॉन टेक्निकल हो। So all the best guys for your upcoming examination. Stay tuned and have a nice day.